कानी बहु किशोरे लाल जी के बेटे रागव की शादि की बात जगा-जगा चल रही थी लेकिन किशोरे लाल जी को कोई लड़की पसंद नहीं आ दि थी और उसकी एक ही वज़े थी किशोरे लाल जी का लाल ची होना उनको लड़की वालों से मोटा दहिर चाहिए था और इसी चक्कर में एक दिन वो एक बहुत पैसे वाले की घर अपने बेटे का रिष्टा लेकर पाजे उस आदमी का नाम था ओम प्रकाश देखे किशोरी लाल जी, मेरी एक ही बेटी है और मेरी सारी संपती, जायदाद, सब कुछ मेरी बेटी नैना का ही है बापा, नाम से लगता है बहुत खुबसूरत होगी कितना अच्छा नाम है ना, नैना वह से बहुत तो सही है आपकी अब इतना पैसा है, जमीन जायदाद है एकलोती बेटी, आप भी क्या करेंगे सापको जूसे ही देंगे ना बिल्कुल ठीक पैचान आपने बस बेटी की शादी और सारी जायदाद उसके नाम पापा, बिनादे के हाँ कर दीजिये ना इतना अच्छा रिष्टा फिर कहा मिलेगा माला माल हो जाएंगे हमा मैं अपनी बेटी को बुलाता हूँ आरे नहीं, नहीं, आपकी बेटी का नाम नैना है सुनकर ही लगता है, बहुत सुन्दर होगी रहने दीजिये अंकल मैं तो आपकी बेटी के नाम से इतना खुश हो गया हूँ कि उसे बिना दे के शादी करने को तयार हूँ अब तो मैं उसका चहरा सीधे शादी के बाद ही देखूंगा और इस तरह रागव नैना का चहरा नहीं देखता और उससी शादी कर लेता है शादी के बाद अपनी सुहाग रात पर जब रागव नैना का घूंगट उठा कर देखता है तो नैना की आँके बंद थी कितने खुबसूरत हो तुम नैना जरा अपनी आँखे खोलकर मेरी तरफ देखो तो सही नहीं, मुझे शर्म आती है औरे, मैंने तुम्हें शादी से पहले भी नहीं देखा और अब अगर तुम आँखे खोलकर मुझे देखोगी भी नहीं तो मुझे अच्छा कैसे लगेगा इससे पहले कि नैना अपनी आँखे खोलकर रागो की तरफ देखती अच्छानक से लाइट चलेगे और रागो नैना को पूरी तरह से देख भी नहीं पाया अगली सुबर नैना रागो के लिए नाश्ता बना कर लेकर आई अरे ये क्या? आधा पराठा सीखा हुआ है और आधा बिल्कुल कच्छा ये तुमने क्या किया नैना? बहुँ? तुमने क्या आधा पराठा तबे से नीचे लटका कर रखा था? जो आधा सीखा है और आधा कच्छा मुझे जितना दिखीगा उतना ही तो सीखूँगी न पापाजी जहाँ जहाँ मुझे नजर आ रहा था वहाँ मैंने सीख लिया जहाँ जहाँ नहीं दिखा वहाँ कच्छा रह गया होगा इसका क्या मतलब है? ये कैसा मसा कर रही है तुम अरे बहु तुमने इतना लंबा गुंगट क्यों लगाया हुआ है देखो हमारे घर में बहुँओं को बेटी की तरह रखा जाता है और पिर तुम तो इतना सारा माल लेकर आई हो देखो ये घुंगट डाल कर रखने के कोई ज़रूत नहीं है अहाँ नैना पापा जी ठीक कह रहा है तुम तो आराम से रहो अपना इगर समझो नैना अचानक से अपना घुंगट उठा लेती है अरे ये क्या पापा नैना की तो एक आँख फूटी हुई है नाम से नैना लेकिन ये तो कानी बहु निकली मेरे साथ दोखा हुआ है दोखा बिना दिगा है अपनी कानी लड़की मेरे जंग भ्यादी मुझे कानी बीवी नहीं चाहिए मुझे अभी ओम प्रकाश्ची से बगत करनी पड़ेगी आखिर उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्या क्यों आरे आप लोगों ने ही तो पापा से कहा था कि आप लोग शादी से पहले मुझे देखना नहीं चाहते अब मेरे पापा पर क्यों इल्जाम लगा रहे अरे लेकिन उन्हें बताना तो चाहिए ता रहा कि तुम कानी हो एक आख से तुम्हें दिखाई नहीं देता किशूरी लाल और रागव नाराज उकर ओम प्रकाश को अपने घर बुलाते हैं पापा जी यह आपने क्या किया शादी से बेले बताया क्यूं नहीं कि नैना के आखों में परिशानी है अरे आप भी ने तो लड़की देखने से मना कर दिया था अरे लेकिन आप बता तो सकते थे आपको तो हमारी बेटी के प्रापर्टी चाहिए थी वो भी पूरी की पूरी अब क्या हुआ अगर उसे आदा दिखाए दिता है प्रापर्टी तो आपको पूरी मिल गई न और यह क्या बात हुई मेरी शादी प्रावपर्टी से नहीं आपकी बेटी से हुई है अब ये तो पहले सोचना चाहिए था तब तो मेरी प्रावपर्टी देखकर तुमारे जबान लपलपा रही थी लेकिन मैं कानी लड़की को अपने बीवे बना कर नहीं रख सकता पापा कुछ करिये न आप अब करता हूँ करता हूँ देखे ओम प्रकाशी आप हमारे साथ ऐसा नहीं कर सकते और तुम देखो अगर तुमने मेरी बेटी से शादी तोड़ी न तो जो भी प्रावपर्टी मैंने तुम्हें दी है वो तो पूरी की पूरी वापस ले लूँगा और आधी प्रावपर्टी तुम्हारी भी लूँगा और मेरी आधी प्रावपर्टी भला क्यों लेंगे आप इसलिए क्योंकि मेरी बेटी को आदा नजर आता है और उसकी नजर अभी तक तुम्हारी आदी जाएदाद परीबड़ी है अब तुम उसे घर से निकालोगे तो कुछ तो लेकर जाएगी ना और अगर हम आपकी बेटी को अपने घर की बहु बना कर रखे तो तो तुम्हारी पूरी प्रापर्टी तुम्हारी रहेगी और जो मैंने तुम्हें दिया है ना उसमें से बस में आदा लेकर जाओंगा अरे लेकिन अब आप अपनी दी हुई प्रापर्टी में से आदी वापस क्यों लेकर जाएगे अगर मैं आपकी बेटी को अपनी पती बना कर रखने को तयार हूँ तो इसलिए ताकि भविश्य में अगर तुम मेरे बेटी को धोखा दो तो उसके पास कुछ तो रहे जो पती का हो वैसे मेरे पास तो बहुत कुछ है लेकिन अपने पती की कोई निशानी तो उसके पास होनी चाहिए न अब अगर तुमने मेरे बेटी को कानी कहा तो तुम्हें प्रापरडी भी कानी ही मिलेगी फूरी नहीं जमाए राजा किशोरिलाल और रागव समझ चुके थे कि वो बुरी तरह फास चुके है और अब उनकी पास माँ से निकलने का कोई चारा नहीं है अब समझ में आया ना लालश बुरी बला होती है एक तो तुम्हें प्रापरडी मिली उपर से बीवी मिली उसमें तुम्हें नखरे भी दिखाने है आए बड़ी चुपचाप बैठो तुना कुछ दिनों के बाद नैना रागों की कार लेकर बासार खुमने निकलती है और जब कार लेकर पापस आती है ये क्या एक तरफ से मेरी गाड़ी पूरी खराब हो चुकी है लगता है तुमने मेरी गाड़ी को किसी दूसरी गाड़ी के साथ एक्सिजिट किया है अरे कितना बड़ा नुकसान कर दिया तुमने बहू वो क्या है ना पापा जी मुझे एक आंख से दिखाई नहीं दे रहा था सामने से गाड़ी आ रही थी मुझे तो सिर्फ आदा ही दिखाई दिया और वो गाड़ी मेरे कार से रगड़ती हुए निकल गई अब मैं क्या करूँ बताओ आप इसा ठीक कराने के पैसे कौन देगा तुम्हारे पापा तुमने मुझे से इस तरह से बात की अभी रुको नैना रागव की शुकायत उम प्रकाश को कर देती है देखो रागव अब जो मेरी आधी प्रापटी तुम्हारे पास थी ना उसमें से आधी और में लेकर जाओंगा क्योंकि तुमने मेरी बेटी को डाटा आरा नैने पापाजी गल्ती होगे माफ्त कर दो गल्ती की तो कोई गुंजाइश ही नहीं अगली बार मेरी बेटी को डाटा तो बची हुई आधी में से आधी और ले जाओंगा लालच के चक्कर में हम दोने ने बहुत बड़ी गल्ती करती बेटा एक तो तुम्हें कानी बहु मिली और उपर से जो माल मिला वो भी काना इस तरह रागव की हर एक गल्ती पर ओम्हें प्रकाश उसके प्रावपटी का आधा आधा हिस्सा लेकर अपना सारा माल वापस ले गया और रागव को कानी भीवी से काम चलाना पड़ा भे लालच वाकई में बुरी बला है अँटिक वाकई आप ए उड़ा बुरूबाव का जया एक में प्रकाश भाल वाकई में रापटी से काम में वाकई में बल्सक्टार्बाव का में वाकई में प्रू आपच्टार्बाव में प्रावड़। झाल झाल